iQOO ने अपना Neo 7 5G smartphone Indian market में लॉन्च कर दिया है कि आपको इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, वही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वाला स्मार्टफोन लेना है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। इस स्मार्टफोन की अगर डिजाइन की बात की जाए तो कुछ इस तरीके का हमें स्मार्टफोन में डिजाइन देखने को मिलता है। आपको बैक में कर्वी शेप देखने को मिलेगा। ये वाला स्मार्टफोन हमें 8.58 mm थिक देखने को मिलता है। 193 ग्राम का हमें स्मार्टफोन में वेट देखने को मिलता है। इसमें हमें दो कलर वेरियंट मिल जाते हैं, एक ब्लैक और एक ब्लू। अगर बात की जाए इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले की तो यहाँ पर हमें 6.78 इंचेस की full HD plus AMOLED display मिल जाती है, जिसमें हमें 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। यहाँ पर हमें 1300 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। स्मार्टफोन में पंचोल कटआउट देखने को मिलता है। जो बेजल्स मिल रहे हैं हमें थिन से ही देखने को मिलते हैं, ज्यादा हैवी बेजल्स हमें स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलते। जो डिस्प्ले की क्वालिटी होने वाली है आपको बहुत अच्छा देखने को मिलने वाली है। गेमिंग वगैरह के लिए भी स्मार्टफोन की डिस्प्ले काफी अच्छी रहेगी। गेमिंग के बारे में बात करें तो परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो यहाँ पर हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 8200 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि 4 नैनोमीटर वाला प्रोसेसर है, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ में आता है। यहाँ पर हमें कलर ओएस 13 देखने को मिलेगा, जो कि एंड्रॉइड 13 बेस्ड है। परफॉर्मेंस को और ज्यादा इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर हमें L P D D R five की रैम देखने को मिलेगी, यू एफ एस 3.1 की स्टोरेज मिल जाती है। स्मार्टफोन में आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, आठ जीबी की रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी की स्टोरेज और बारह जीबी की रैम दो सौ छप्पन जीबी की स्टोरेज वाले दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं। ग्यारह फाइव जी बैंड मिल जाते हैं। आपको इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिलने वाला है। गेमिंग वगैरह के लिए आप स्मार्टफोन को यूज में ले सकते हो। अगर बात की जाए कैमरास की तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ, because यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिल रहा है, जिसमें आपको 64 मेगापिक्सल का मिल जाता है प्राइमरी कैमरा, जिसमें आपको ओ I S की सुविधा भी मिल रही है। बट यहाँ पर आपको केवल 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको कोई भी अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को नहीं मिलता। यही चीज मुझे इस स्मार्टफोन में डिसअपॉइंटेड देखने को मिली। बाकी सारा कुछ आपको स्मार्टफोन में अच्छा मिल जाता है। फ्रंट साइड की बात की जाए तो वो भी आपको थोड़ा सा उतना कोई खास देखने को नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर आपको केवल 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाएगा। इस स्मार्टफोन का जो प्राइमरी सेंसर है उसी के साथ आप अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हो, बट आपको बाकी के जो सेंसर्स मिलने वाले उतने कोई काम के नहीं मिल रहे। बैटरी की बात की जाए तो यहाँ पर हमें इस स्मार्टफोन में पांच हजार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जिसके साथ में हमें स्मार्टफोन में 120 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है। तो आपको बैटरी इस स्मार्टफोन में बहुत अच्छी देखने को मिल रही है, जिसके साथ में आपको फास्ट चार्जिंग भी काफी ज्यादा मिल रही है। और इसी के साथ स्मार्टफोन में हमें वाईफाई 6 देखने को मिलता है, ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है, एक्स एक्सेस हैप्टिक मोटर भी देखने को मिलती है। फाइनली मैं आपको iQOO neo 7 smartphone की प्राइस और बता देता हूँ। इस स्मार्टफोन में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, आठ एक सौ अट्ठाईस के साथ में इस स्मार्टफोन की प्राइस हमें उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए देखने को मिलती है। बारह दो सौ छप्पन के साथ में इस स्मार्टफोन की प्राइस हमें तैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए देखने को मिलती है। इस स्मार्टफोन में आपको ऑफर्स भी मिल जाते हैं। H D F C, S B I और आई सी आई सी आई बैंक के थ्रू अगर आप इस स्मार्टफोन को बाय करते हो तो यहाँ पर आपको पंद्रह सौ रुपए का डिस्काउंट देखने को मिलेगा। एक बात जरूर कहूंगा मैं इस स्मार्टफोन के बारे में कि आपको इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस बहुत अच्छा मिलने वाला है। गेमिंग वगैरह के लिए स्मार्टफोन देख रहे हो तो ये आपके लिए बेस्ट स्मार्टफोन हो सकता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मिलता हूं मैं आपसे इसी तरह की किसी नेक्स्ट वाली वीडियो में।